नमस्कार जनता संचार माध्यमरुको प्रश्वति दर्शन दिग दर्शन कारिक्रम मा गोपिर्मन उपाध्याय दर्शकरलाई हार्दिक स्वागत अहिवादन गर्दशू पुर्विय देश वनेर चनिने हिमाली उपा महाध्युप का मुलुक हरु मद्दे आमरोद देश नेपाल एक हो या प्राचेन काल देखीने रिशी महर्शी होरले प्राचे विद्ध्या विज्ञान कारूप मा मानव जाती कई आदीम काल देखी का चिंतन हरु को स्रेजना कर अध्यातवाधी दर्शनलाई अन्य संचार माध्यम होरले पर प्रश्थद गरदे आयका चनु मने तरह यस जनताशंचार माध्यम देए तिने प्राचेन काल का वहत्तिकवाधी दर्शनलाई शगुरभ प्रश्थद गरदे आयको चops इ विशेवस्त हरू बैदीक बांग में देखी लियरा उपनिशाद हरू तिरपिटक हरू शुत्रसायत्य हरू तथा काभ्य ग्रंथ हरूमा संग्रिहीत रहे काशन इने रिशिमार्शी हरू दार्शनिक हरू रा नितिशास्त्रकार हरू को ब्यक्तित्त्रक्रितित्त को परिचय का रूप मा प्रस्तोद गरिने कारिकम को नाम हो दर्शन दिक दर्शन आजगो प्रस्तोदी में आमिले प्राचीन युक को दर्शन जयन दर्शन को भहतिक बाद अथमाद जयन दर्शन मा रहे को भहतिक बादी तत्त को बारे मा चर्जा आजब प्रस्तति में आमेले जयन दर्शन मा रहे को भातिवादी दर्शन को आधार भूमी केर है। आजब प्रस्तति में आमेले जयन दर्शन एवं धार्म को महत्त पुड़ भूमी का रहे को देखींचा। अधिकांग से जयन धर्म दर्शन सम्मन्नी साहित्य हरुमा अरु खासगारे रा प्राकृरिति भासा, अपप्रम्स भासा मा लेख्येको होना ले एसलाई। बाइदिक साहित्य का पच्छेदर विद विरोदियोर ले भने का कुरा हुन भने रतिब्र निन्ना गरेको देखींचा। सामाजिक बर्गमा आधार सहित्को जयन धर्शन को जबर्जस्त उदय भायरा आये पची बाइदिक धर्म दर्शनले जयन धर्शनका र बोजय धर्शनका पक्षेदर अरुलाई। चरम रूपमा निन्ना तिरशकार आच्छे लगाये को देखींचा। ज़स्तो कपिली स्मिर्तिमा एक ठामा भनियेको चा। बेद सास्त्र का विशयमा आलोचना एवं संका उत्पन्नगरने सैकडों मुरुख अरुका कुरा सुन्नु भन्दा। उनियोरुका लेव बोलेका सैकडों हजारों लाखों को संक्यामा भायपनी बेदादी सास्त्र ले निर्दारी दगर को बचननाई। ज्यादे मत्त पुड़ों होने जान्चा। सबैले यही दिवेद सास्त्र ले बतायेगा कुरा मत्राई सुन्नु पर्दचा। ब्यद बुरेद ही हरुका कुराहरुमा ध्यान दिने हुदैना जसले तेस्ता कुरामा ध्यान दिन्चन। तिने हरुलाई राज्यले दन्ड दिनु पर्दचा। बईदिक हरुले जुन बचन प्रकण करदचन। तिनी अरुने शरवपरी बाक्य हरु उन्, आदेश हरु हरु उन्, बईदिक धार्मदर्षन र साहित्य का पच्छेदर हरुले आपना बिरोधी धार्मदर्षन सम्मन्दी ग्रन्त हरुरु र तिनका रचनाकार हरुलाई राज्य दंड को प्रयोक गरेर भनेपनी नेंतन गर आदेश हरु उन्, बईदिक धार्मदर्षन का बारे मां यहुटा मात्र मुडत्तर कहरु प्रस्तोदगर्ने दार्षनिक एवं तिनका शास्त्रकार हरुलाई निर्धक का रुपमा राज्य को सम्रक्षन रहे को हना दे, बिरोधी अरुपर दी अत्यन्त अस्वेश्न रहे को देखना पाईन छ, अहिले बईदिक शायत्यर धार्मदर्षन का बिरुद्धमा कस्ता कस्ता आवाज ओरु उठीरेका चन, बेद का आधिकारिक अध्यता ब्रामण हुरुले बाहेक, अनेले बेद को अध्यन गरे मां क्ये गरने, बनने संधर मां कपिल स्मिर्तिमाने आनिस मुर्ख एबम गधा हो, त्यस्तो नरगर्धवलाई छोयो भने मात्रपनी पंचांगस नान गरनु परताचा, मनि एको च, बईदिक धर्मदर्षन र, जैन धर्षन का बीच मा अत्यन्त ठुलो अंतर बिरुद्ध सिर्जना भाय को देखिन च, किन भने बईदिक धर् निरंको सत्ता लाई, बचावन का लागी, अनेकों प्रकार का बीधी नियम हरुको तर्जुमा गरे र, यदि एस प्रकार का बीधी नियों हरुलाई, कसेले मान्दय नमने राज्य को दंड बिधान लागु गरे र, वहेपनी त्यस्तो कारे मा तिनलाई, जबर्ध जस्ति सनलगन गरावन परचा भन्ने मानेता रहे को देखींच, बण बेवस्ता बणाश्रम धर्मा यग्य यागारी क्रिया हरु ततकालिन समाज को खास बर्ग को स्वार्थ पूर्ति करनका लागी आधार माद्यम थियो, राज्य सासन अत्यनत कठोर थियो, दास मादिक सासन हरु राज्य दंड को व्यवस्ता पनी कायम भैगु थियो, यश्ता प्रकार को दंड विधान को समाज मा कथी ठुलो महता उंच वन्ने संबंदमा महाभारत को सांति परवमा यश्त वनियेको छो, यो संपुर्ण संशार दंड विधान बारा मात्र नियमित पार्न शकीन छो, य अभई मा कुनाई न कुनाई प्रकार को स्वार्था अवस्यने रहेको हुन्छ, तेस प्रकार का स्वार्थियोर लाई नियंत्रण गर्न पनी दंड को आवस्यक्ता परिहाल छो, दंड को भैले गरदा मात्र समाज मा मर्यादा कायम हुन शक्छ, यश्ता ही प्रकार को दंड दंड विधानले गरदा मात्र चार बरण को वेवस्ता कायम रहेको हो। यस्ते ही दंड विधानले मात्र धर्म र मानिष का संपत्ति को रच्छावायको छो। यदि दंड को भायर अत्रास नहुने हो बने मानिष अउरले पनी पसुबत वेवार हो रुगर ने चन र कुणे प्रकार का यग्य एहाग अधिको मर्यादा समेत परिपालन होना सकने चाहिना तेसे कारण सवयले यही दंड विधान का डरले मात्र आपना काम हरु गरिरे को देखिन चा यही दंड विधानले मात्र कथिपय बरग को स्वार्थ रच्छा होना पुयेगो चा सबई सुथे क बेलावान दंड मात्र जागे को हुँँँँच सबई को रच्छा तेसेली गर्चा दासमाली कहरुले निरंगुष राजी सत्ता को बईदिक दर्मदर्शन को रच्छा एबं विकास का लागी अन्य प्रकार का विचारोर माथी अत्यनत ठुलो दमन गरेको देखिन चा उन यह सम्मन्द मां बालमिकी रामायन को यह उटा प्रसंग मां एशरी वनिये गो छा राम चंदर लाई बंज जानवाट रोगदै रिशी जावाली ले तार्किक भहुतिक बादी विचार हरु को पच्छे पोशण कर दै राम लाई सम्झावन थाल ले भने उनका विचार को पची भने का थिये अति उग्रत्येजले भरिपुर्ण जावाली का विचार हरु एतु बादी अथ वा खानता बादी हरे परिपुर्ण नास्तिक वादी विचार हरु उन तेस्ता विचार को निंदागर दे दसरत राजा का छोरा रामले हे रिशी जावाली तपहले मेरा पावु का विशेम जेजे वन्नुवायो ती सवय कुरा उल्टो बुद्धिमा आदारी चन एसा प्रकार को नाष्टिकताले भरिपुर्ण कुरालाई निंदागरेर मैले खाले जगरी दीन छो मानिशोरलाई धर्मको बाट वाट वाट विजलित पार्ने इत पायं का भनायोर विचार वाट वाद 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 नाष्टिकता पूर्ण विचार हो ले ओत पृत प्रित रायका देखिंछन भने रामले जावाले लाई फटकार गरेको यो बाल्मिकी रागमाण को परसंग हो आज महिले जयन दर्शन को जोन आधार भुमी हो कशरी जयन दर्शन को अजय को पहलो परसंग मानिस का लागी बुद्धी विवेक सवाई भन्दा ठूलो साधन हो जस बाट वुषले जस्ता सुकाई कठीन कामरुपनी संपन्नगार्न सदजबने संबंधमा यस नीति पद्दले वतायको चा विवेक किन व्यसनम पुम्शाम चपय तुम चमा कुरा क्ये हो कम्शाल कुरा क्ये हो भनेरा छोट्यामन सकने बुद्धी लाइने विवेक भनींच एस प्रकार को विवेक सिल्मानिसले आमरों चमता द्वारा जस्ता सुकाई आपत विपत का बाट पनी आफुर अरुलाई पनी पार लगामना सवताच किनमने रात्री को अं चमतानि लाइने कुरा यस नीति पदेले बतायो एस्तेगेरी आरको प्रसंग यो संसार एक परकारले दुख दाईने मने करें च तरह केही अर्थमा यो ज्यादे सुंदर पनी चाहई मने सम्मन्ध मा यस नीति पदेले बताये को छा संसार विश बिर्क्षष्या दविफले अम्रित उपमे काभ्य अम्रित रशाश्वादा सल्लाप सज्जन इशह हितो पदेशको एक्षे चोन्नो पदेवयो इसको ताप्रेवो संशार रुपी बीशब्रिक्ष का दुईवाटा फलहरू सर्वत तम्मानिये का छन्ती वने का पहिलत काभ्य साहित्य रुपी अम्रित रश को पानगर्णू हो वने दोसरो सज्जन पुरुषरू विद्वान पुरुषरू सहह को बेटगार संपर्ग बारता लाप आधी को सुववशर प्राप्त हुनुमान रहे को उन्चा है को सुवार्स नीथी पादेल ही नूँ सझाधी बतायों अश्ठेगार को प्रसंगा बिबेख भेन मानिय सरको शास्त्र ग्यान के काम लाट अनौ भुन लागदैन। मैंने सम्हार्पर्भण को उन्नाईश वद्ध्य को यो बहुष्षुरत स नजाना ती शास्त्रा आर्थम दर्भी पागर असो ये था महावार्थ सभा पर्वको उन्नाइश्य वद्ध्या को पंचालिशन उपद्ध्यों जो इसको तात्पर हो जुन मानिश मां कुन कुरा असल हो कुन कुरा खराब हो बनेर छोट्याउन शकने चमतारा बिवेक हो दाइन भने तेस्तो मानिश धेरेई पड़ेलेहेको सास्त्रग्यान भायको जानेको भायता पनी तेती काम लागदो हो दाईन किना मने संपुर्ण मिठा मिठा परिकार पकामुदा प्रयोक गरीने डाडु नाम गरेको येवडा बर्तनाथ भाणो लाई जभाध कोश्ता मानिश धेरे deste किना डूली ने प्रिकार प्रौस भाध कैस्ता माने चाहँ दर्लक्यान भाणने इत्मार्थजी वितो कोश्मिन कोन जीवति मानव परोपकार कारया ये जी वती सजीवती सभासित रत्नमन्नागार को चोत्तन उपद्धे हो जो एसको तात्परे हो यस संसार मा सबय प्राणी होरू आपने किशिम को जीवन बाची रहका देखींचन मानिश प्राणी को पनी सोई अवस्तार है को हुँँच तरक्य यस्ता मानिश अवरुपनी होंचन जसले आपनो सं अरकाई को पकार को लागी अरकाई को भालाई को लागी समर्पित गरिदियेको हुँच तेस्ता मानिश को जीवन प्राय जसो सफल रभास्तविक जीवन मान शकींच वन्ने कुदा यस नीति पद्दले बतायो इस्ते गिरे अरको प्रसंग सज्जन परोपकारी ब्यक्ति हो जुण जुण व्यक्ति तोहरो ले अरिकांग सरूपमा स्नेह को प्रभागरी रहा हुँच अन्ने सम्मंधमा यस नीति पदले बताये को जा दर्चने शपरसने बापी शरवने भासने पीवा यत्र द्रवध्त तर अंतरंग सश्च ने हो इती कृ ते स्वास्त्य रत्रवन अठाशी उपद्धे वो जो इसकोतात परे हो जुन-जुन व्यक्तित्योरु शंग देख भेट हुदा, उनेवरु शंग स्पर्श करदा, उनेवरु का कुराहरु सुन्दा, उनेवरु का संभाशन करदा अपनू चित्त प्रसंट न हुंच वने, त्यस्परकार को संतुष् प्राप्त हुन्च भने, तेस बना भायक उनेरूप बाट अरुका निम्ती, स्नेर सधवाव खाइम रही रहं च भने, तेस ता व्यक्तित तोरू समाज मा अत्यमत समादर निय चाह भने, अन्यक अन्यक उन्चनाई, मन्यकुरा येस नीती पदेले बतायो, धर्शकमान बाबर प्राच्य विद्ध्याविज्यान को उद्गमस्तल मद्दे एक मानिय को यह सेहुवत खंड को उभूच्छेतर वाट अथभा यह सेहुवत खंड को नेपाल वाट अरुलाई पनी विशेवस्तो बारे जानकारी गरावने उद्धेशले आयोजनागरिये को प्रस्तुती दर् प्राविदिक सहकर्य मित्र दिनेश लोहनी तथा विकास चावदरी के साथ मगो पिर्मनो पाध्याय विदावांगरशू धन्यवाद नमस्कार